Tere Naam 2003 की भारतीय हिंदी भाषा की त्रासदीपूर्ण रोमांटिक ड्रामा फिल्म है सतीश कौशिक द्वारा निर्देशित और जैनेन्द्र जैन। इस फिल्म में Salman Khan और भूमिका चावला हिंदी सिनेमा में अपनी पहली फिल्म दिखाई है। राधे मोहन एक बेरोजगार उपद्रवी है, जो एक बुरे घेरे से घिरा हुआ है। वह अपने भाई अजय, भाभी गायत्री और उनके बच्चे के साथ रहता है। वह एक हिंसक व्यक्ति है, लेकिन अक्सर अच्छे काम करता है, जैसे यौन उत्पीड़न करने वालों की पिटाई करना। राधे को अपने पूर्व कॉलेज की छात्रा और एक गरीब मंदिर के पुजारी की बेटी निर्जरा भारद्वाज से प्यार हो जाता है। राधे कई बार उसकी मदद करता है और वह उसे पसंद करने लगती है। एक दिन राधे ने उसे प्रपोज किया और मजाक में कहा कि अगर वह उसके पिता को उनकी शादी के लिए सहमत नहीं करेगा तो वह उसे पीट देगा। जब राधे उससे पूछता है कि क्या वह उसकी बात सुन रही थी, तो निर्जरा ज़्यादा कुछ कहने से घबरा जाती है और हाँ कहती है। राधे इसे प्रस्ताव की स्वीकृति के रूप में व्याख्या करती है। बाद में वह और उसके दोस्त निर्जरा के मंगेतर रामेश्वर को डराते हैं। अगले दिन राधे उसके लिए एक उपहार लाता है, लेकिन वह उससे कहती है कि वह उससे प्यार नहीं करती है और उसे गुंडा कहती है। बाद में दुखी होकर राधे उससे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वह बातचीत करने से इनकार कर देती है। राधे के दोस्तों का सुझाव है कि वह निर्जरा को प्रभावित करने के लिए उपद्रव और हिंसा छोड़ दे, लेकिन एक दिन वह एक वेश्यालय के मालिक के साथ मारपीट करता है जिसने उसके एक दोस्त की पिटाई की थी। जैसे ही राधे वेश्यालय के मालिक को मुक्का मारने वाला होता है, निर्जरा घटनास्थल पर आती है और राधे हिंसा रोक देता है, जिससे वेश्यालय का मालिक बच जाता है। इसके बाद निर्जरा की बड़ी बहन ममता, जिसे पैसों की ज़रूरत है, लगभग वेश्यावृत्ति में धकेल दी जाती है, जब वह एक ऐसे व्यक्ति से मिलने के लिए वेश्यालय जाती है जो उसे ऋण देने का वादा करता है। राधे, जो नहीं जानता कि वह निर्जरा की बहन है, उसी वेश्यालय में एक ऐसे व्यक्ति को खोजने जाती है जिसने एक महिला को परेशान किया था। वह पुलिस छापे के दौरान ममता को गिरफ्तार होने से बचाता है। वह उसे बताती है कि उसके पति आत्माराम ने उसे बेदखल कर दिया है और अपने बेटे की कस्टडी देने के लिए पैसे की मांग कर रहा है। अगले दिन राधे ने आत्माराम की पिटाई की, उस पर उसे वापस ले जाने और उसे परेशान करना बंद करने के लिए मजबूर करना। रामेश्वर ये देखता है और निर्जरा से कहता है कि राधे एक अच्छा, निस्वार्थ आदमी है जो उससे सच्चा प्यार करता है। इस बातचीत से अनजान राधे निर्जरा का अपहरण कर लेता है, जो कि रामेश्वर उसके बारे में जो बता रहा था वह बेहद विडंबनापूर्ण है, ताकि वह निर्जरा को उसके प्रति अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए सुन सके। निर्जरा को शुरू में डर लगता है, लेकिन अंततः उसे उससे प्यार हो जाता है। इसके बाद वेश्यालय मालिक और उसके गुंडे अपना व्यवसाय बंद करने की कोशिश का बदला लेने के लिए राधे पर हमला करते हैं। हमले के दौरान राधे का मस्तिष्क क्षतिग्रस्त हो गया और वह अपना मानसिक संतुलन खो बैठा। उनके परिवार ने उन्हें मानसिक रोगियों के लिए एक धार्मिक संस्थान में भर्ती कराया, क्योंकि निर्जरा और उनके दोस्त उनके लिए प्रार्थना करते हैं।
एक समय पर राधे की मानसिक स्थिति सामान्य हो जाती है, लेकिन वार्डन इस बात को समझ नहीं पाते हैं और उसकी पिटाई कर देते हैं। निर्जरा संस्था का दौरा करती है और उसे सोते समय दयनीय स्थिति में देखती है। जब वह उठता है तो उसे पता चलता है कि निर्जरा उससे मिलने के लिए उसके स्थान पर थी और वह अपना नाम चिल्लाने की कोशिश करती है, लेकिन वह उसे सुन नहीं पाती है। इस बात से आश्वस्त होकर कि राधे ठीक नहीं होने वाली है, राधे का भाई उसे उसे भूल जाने और रामेश्वर से शादी करने के लिए कहता है। रामेश्वर के साथ निर्जरा की शादी के दिन राधे संस्था से भाग जाता है और उसके घर पहुंचता है, लेकिन उसे पता चलता है कि उसने आत्महत्या कर ली है। इसके बाद अपने परिवार और दोस्तों द्वारा उसे समझाने की कोशिश करने के बावजूद राधे खुद को संस्थान में वापस ले जाने की अनुमति देता है। उपसंहार में दिखाया गया है कि राधे, जो अब बूढ़ा हो चुका है और अभी भी संस्थान में है, निर्जरा की याद में मोरपंख बांध रहा है।